क कर दोस्तों आप सब लोग arrive के सारी सीलिबस के बाद करने वाले कि क्या वाल गूंआ करने वाला है व क्या से यह विलोग का जो आप लों का गॡिस्कॉस करेंगे यह कि और लोग का कैसे एक्जाम होने वाल आप लोंका और पी का जो आप लोग का सेकेंड अरे ठीक पहली बार तो हम लोग बात करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है सिर्फ कॉलिफाइए निचर है उसमें आपको टॉप लिए करना सिर्फ क्वालिफाइए करना सब कुछ बात करेंगे इसके बाद एक और सेक्षिन पार एव होता है जिसमें आप लोग को जनरल है तो आपको शुरू से आप करी थे और जो भी आप लोग को इंपॉर्टेंट लगे उसका आप होकर लोग के पास रहे ताखिक आप लोग अंक्री टंपर लोग क्यों करेंगे तो च्रीं टेस्ट का सिलबस के सब्साब को तो सब से पहले हैं ज़्या आपको प्रोग कर टै तो सब्सक्राइब नीचे दिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया हूं तो उसका प्लोग उसमें जाहिएगा उस पीडियाफ में जाहिएगा पीडियाफ में डाउनलोड कीजिएगा और सारा का सलेक्स्रीबस के पर गोध्रों करीदेगा ताकि आप लोग को एक आइडिया मिल जाएग मोटा बटा एडिया मिल जाए कि आप लोको क्या है वेल्डर का जो आप लोगा जो प्रेड है वो क्या है उसके बाद आपवलोग को एक आप के ऊपर अले जोब्हों तो मैं को कुछ नोट चरप में पास अरेच जोते तो नोट की तुर में तो बता दूंगा आगे लेकिन at present आप लोग syllabus को देख लेगा है syllabus बहुत कमी साइट में दीख रहा है तो मैं आप लोगो directly यहां से दिल जाएगा syllabus एक होगे आप लोग का वेल्टर अगला आप लोग का RAC का है deffleilation and air conditioning का इसका भी आप लोग डाउल opens कर सकते हैं उसके बात अब लोगों नश्च्ट देखेंंगा तो Machinist का मिलेगा आप लोगो Machinist का हम दूंस कर सकते हैं उसके जाब लोगो mechanical ग्राइंडर. तभ dependence को भी मैंशिंड़ मेंशिंट हैं और सकते हैं उसके अपोड में आपकूर सोब्सक् mm नहीं जिएगा ईसके इसकी तक私 का का अगले वीडियो में बताऊँगा ताकि आप लोग को क्लियर ओजाएगी कहां से आप लोग उसके लिए जगे लिएक और अगर आप लोग को इसके बार में कोई वीडियो सीज़ी है तो ज़रूर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए ताकि आप लोग को जो इंपोर्डें अपलोग के निचे आपटरन को विडियो पनिंक के उसके डाउलोड बलत की ज़िह क्लिक्छ करेंगें एक पार्ट-एप्सकिंग मिलेंग और क्रिजे क्षाइए सारिटेग एंफ कि आप्टर्ट मारें गारेकर निचिंगिंग्पक्त distillate देड़ घंटे का टाइम रहेगा और इसके आप लोग का 100 कोर्शन्स आप लोग के इसके क्यारी करेंगे आप लोग के mathematics, reasoning, basic science, engineering और general awareness, current effects अब इसके हम लोग देख लेते हैं कि इसके क्या topics हैं इसके अंदर, सब topics के हैं इसके अंदर-अंदर, तो अगर हम लोग देखा जाएं उससे पहले हम लोग यह देख लेते हैं कि कुछ आप लोग को important, जो आप लोग को जानना important है, एक तो आप लोग का minimum percentage of marks for eligibility, UR आप लोग का कितना है, 40% आप लोग का qualify है, OBC का 30% है, और SC का 30% है, ST का 25% है, इतना तो आप लोग को लाना ही पड़ेगा, ने तो आप लोग क्या है, फेल होई देएंगे, तो इतना तो minimum आपको लाना ही पड़ेगा, cut-off कोछ भी हो इससे उपर ही होगे, अगला जो multiple choice objective questions, Hindi and English don't होगे, Hindi और English में रहेगा, multiple choice रहेगा, इसमें कोई descriptive ने रहेगा, जैसे कि आप लोग को कोछन बोल दिया, लिखना पड़ा है, ऐसा कुछ नहीं है, सारे objective questions रहेगे, अगला आप लोग का हर एक wrong answer में, आप लोग के 1 by 3 marks जोएंगे, बतलब तीन कोछन आप गलत लिखे, तो आपका एक number कड़ी है, ठीक है, तीन कोछन आप लोग गलत किये तो आप लोग का एक number कड़ जाएगा, वहीं पर, अगला हम लोग आ जाते है, थोड़ा इसके syllabus में आजाते है, कि maths का syllabus में आप लोग को क्या के जखने मिलेगा, एक आप लोग का number system मिलेगा, फिर decimal मिलेगा, फिर fractions मिलेगा, फिर LCM, LCR, ratio proportion, percentages, manipulation, time and work, time and distance, फिर simple componentist, profit loss, algebra, और फिर geometry, trigonometry, elementary statistics, यह कुछ नया आप लोग को देखने को मिलेगा, square roots, age, calculation, calendar clock, pipes and system, यह आप लोग को हो जाते है, maths का syllabus, इसको आप लोग ध्यान से देख ली जाएगा, इसको फिर से आप लोग का सकते हैं, अगर आप लोग को स्पीड हो रहा होगा, तो वीडियो, अगरा जो आप लोग का reasoning की ओपर देखा जाए, तो reasoning में आप लोग को क्या क्या है, analogy है, alphabetic number series है, coding, decoding है, mathematical operation है, और फिर सिलोक्स है, और फिर जंबलिंग है, और फिर वेंड डागराम आप लोग को होत होता है, आप लोग का दो डाटा दे देगा, उसमें से आप लोग को पूछेगा, कौनसर डाटा सफिशेंट है, या दोनों डाटा सफिशेंट है, दोनों मिला के भी आंसर नहीं आ रहा है, ऐसा आप लोग करेंगे, और conclusion making रहेगा, जैसे कि आप लोग को कोई भी चीज बो अरिकलर रिजन, reasoning, classification, directions, statement, argument, assumptions, ये सारे आपलो को देखने को मिलेंगे, reasoning section में, अगला जो आपलो का basic science engineering में देखा जाते है, अगला जो आप लोग का basic science engineering में देखा जाते है, अगला जो आपलो का basic science engineering में देखा जाते है, the broad topics that are covered under this, shall be engineering drawing projections, view drawing instruments, lines, geometric figures and symbolic representation, पाल्दे माद इं यूरिट्स मेजर्मेंट, मास्वेड, देंसिटी ये तो फिजिक्स में मिल जाते हैं अगर फिजिक्स में आप तैयार कर रहे हैं तो उसमें आप लोग काफी कुछ कवर हो जाएगा वर्क पावर, एनर्जी, साइंस, स्पिर्ल, वोलस्टी, हीट, टेंपरेचर, बैजिक एले ये सारा आपको जो है, आपको पिछले महिने, पिछले 6 महिने के, पिछले 6 महिने के आप लोग को रटे होने चीए, ताकि आप लोग को जो है, इसमें आप लोग को स्कॉर करना है ज्यादा, इसको आप लोग को स्कॉर करना है ताकि आप लोग को कुछ मार्क्स लाने से नह के अंगर के पहते हैं पार्ड दी आपने के जो रहें करना है नेटर हुवकरण में ju with n급 के डूब और इसका आपोा को से आप लोगोंको समय आप लोगों मतुंप दॉर या तॉजह अप लोगों जरूर और सेस्टा नेकिन लिगयों Patty स्टेयोग में एक बता सकते कैं नीचे आपनोका सैध्フसक्राइब को च्थे आप लोगए अपी दिक्कत है तसको आप लोग शेर कर सकता आप से अरह जाया आप लोग चैनल को को करねं लाइक किपि यहा आप लोग को कीजिएगा अपर कार विडियो वीद्लों को सब्सक्राइब सब्सक्राइब अरह किये अप्लों को पिना सब्सक्राइब करना आप लोग person Add吗 झाल झाल